नवस्कार दोस्तों स्वागत है एक वार फिर से आप सभी का HP Study Hub के इस YouTube प्लैटफॉर्म पे इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिसकस करूंगा HP TET Medical जो कंड़क्ट हुआ है आज इवनिंग सेशन में 11 जुलाई 2021 को फर्स्ट लेक्चर में हम इसमें डिसकस करेंगे जिके पोर्शन को अधर लेक्चर में हम डिसकस करेंगे इसके अधर सक्षन को चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब करें साथ में बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले तो सीर प्रिथ्वी दिवस कब बनाए जाता है World Earth Day के बारे में कि World Earth Day कब observe होता है राइट अंसर इसमें रहेगा option B 22 April को World Earth Day celebrate किया जाता है 122 सहारा रेगिस्तान कहां पर स्थित है आप से continent के बारे में पूछा था कि सहारा जो desert है कहां पर है सहारा desert option C Africa continent में ये स्थित है next 123 बरतमान में Chief of Defense Staff कौन है in present who is Chief of Defense Staff CDS के बारे मैं आपसे पुछा गया था कि present में हमारे CDS कौन है इसमें right answer इसमें रहेगा option D बिपिन रवत वो हमारे Chief Defense जो staff है at present में next one धामी गोली कांट कब हुआ धामी गोली कांट के बारे में आपने काफी सोना होगा इसका जो right answer है 1939 में ये हुआ था धामी रियासत में next 125 सोला सिंगी धार हिमाचल प्रदीश के किस जिले में स्थित है in which district of हिमाचल प्रदीश सोला सिंगी धार is situated right answer इसमें रहेगा option B district 9 में जो है सोला सिंगी धार situated है next one 126 2020 में जो प्रतिश्टित Oscar Award किस स्रेश्ट फिल्म को दिया गया था Oscar Award for the West Picture one which movie इसमें right answer है औप्शन C Parasite Movie को जो West Picture का औप्शन का औप्शन का औप्शन सही रहेगा next question है कि हिमाचल प्रदेश की सबसे उंची चोटी परवत शिखर शिला किस जिले में पढ़ती है शिला जो Mountain Peak के बारे में आपसे पूछा था कि किस district में ये स्थित है शिला Mountain Peak की बात करें तो right answer इसमें रहेगा option B district की नौर में जो है शिला Mountain Peak स्थित है next one 128 यूआन किस देश की मुद्रा है यूआन के वारे में आपको पता होगा जो यूआन मुद्रा है option B चाइना की next 129 यूरोपिया संग का मुख्यालिया स्थित है the head office of European Union is in जो European Union का head office के स्थित है Belgium में Brussels Belgium में ये स्थित है 130 भारत में बानीजयक बिमानन का जनक किसे कहा जाता है who is called father of civil aviation in India India में civil aviation की बात की जाए तो option B JRD Tata को बोला जाता है भारत में बानीजयक बिमानन का जनक option B इसमें बिल्कुल सही रहेगा next 131 195 इसमें हिमाचल प्रडिश को पूरन राजिय का दरजा मिलने पर बह भारत का कौन सा राजिया बना 25 जनवर 2017backs को जो हिमाचल प्रडिश को पूरन राजिया का दरजा मिला तो देश का भे अठार्वा राजिया बना था to option C इसमें बिल्कुल सही रहेगा 32 शक्संबत का पहला महीना कौन सा है वेशाक फागुं चेतर या फिर भादो जो शक्संबत का जो first month होता है option C चेतर ये वेशाक इसमें शक्संबत का first month होता है next श्री लंका की पहली महिला परधान मंतरी कौन थी कि श्री लंका की first जो female prime minister के बारे में पूछा ताकिव है कौन थी right answer इसमें रहेगा option A सिमारो बंधार नाई के जो की श्री लंका की first female prime minister है थी 134 इन में से किस खिलाडी को 2020 का जो रजीव गांधी खेल रतन पुर्सकार cricket में दिया गया cricket field में जो 2020 का राजीव गांधी खेल रतना ये मिला है option B रोहित शर्मा को बं 35 गुरू गोविन सिंग जी का जनम कहां हुआ था गुरू गोविन सिंग जी का जनम option A पटना में हुआ था next बं 36 डॉक्टर बीयार अंबेटकर का जनम कहां हुआ डॉक्टर बीयार अंबेटकर का जनम option C महू मध्या परदेशमेन का जनम हुआ था option C इसमें बिल्कूर सही रहेगा next 137 निवन में से किस ग्रह पर सबसे छोटा दिन होता है इन में से आपसे पूछा है कि वह कौन सा ग्रह है जिसमें सबसे छोटा दिन होता है सबी ग्रहों में अगर देखे तो जो पीटर जो ब्रहस्पती का जो दिन होता हो सबसे छोटा होता है आपने given option में से कर आई टंसर बताना था तो इन में से अर्थ अर्थ का जो जो इसमें सब दिन सबसे छोटा होता है 24 hours 24 गंटे में होते हैं मास की बात करों तो मंगल ग्रह में 25 वह आता है नेक्स्ट 138 रास्य बन नीती को कव शूरू किया गया था दा नेशनल फोरेस्ट पॉलिसी वाज लॉंस्ट इन यह लॉंच होई थी option A 1988 उन्सा 88 में इसको लॉंच किया गया था नेक्स्ट 139 दूर संचार के लिए प्रयुक्त तरंग्य हैं बेव्ज यूज़ फोर टैली कम्म्यूकेशन आर टैली कम्म्यूकेशन के लिए जो वेव्ज यूज़ की जाती है माइक्रोबेब्स को सो option D इसमें बिल्कुल सही रहेगा next 140 करक्रिखा निमन में से किस राज्या से नहीं गुज़रती है इसमें उडिसा उडिसा स्टेट से होके करक्रिखा नहीं गुज़रती है next 141 रास्ट्या मतदान दिवस कब मनाया जाता है national voter day celebrated के जाता है हर वर्ष 25 जन्वरी को तो राइट अंसर इसमें रहेगा option C next 142 scout and guide के सस्थापक कौन थे who was the founder of scout and guide राइट अंसर इसमें रहेगा option B बदन पॉवल जो की सस्थापक है scout and guide के next question 143 आपसे पुछा गया था रास्ट्या उपभोगता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है on which day is the national consumer right day celebrated तो option B 24 दिसम्बर को मनाया जाता है रास्ट्या उपभोगता अधिकार दिवस 144 बिटामिन डी की कमी जो बीमारी इसकी कमी से जो बीमारी होती है वो है option B रिकेट्स and osteomalacia सूखा रोग और अस्थिम रिदुता ये बिटामिन डी की कमी से होती है 145 किस बर्ष मतदान की आयू सिमा 21 बर्ष से गटा कर 18 बर्ष की गई थी इन विच येर दा वोटिंग एज वास रडूस तो 21 येर्स तो 18 येर्स इसमें राइट अंसर रहेगा option B 1989 को 61st constitutional amendment 1988 में ये जो एक पास हुआ था उसके बाद 1989 में जो बोटिंग एज को गटा के 21 बर्ष से 18 बर्ष किया गया था option B इसमें बिल्कुल सही रहेगा 146 पार्वती नदी का सुरूत कौन से जील है पार्वती नदी के बारे में आपको पता होगा इसके origin के बारे में तो ये originate होती है मांतलाई जो जील से 147 किनर प्रदेश पुस्तक के लेखक कौन है किनर प्रदेश जो पुस्तक है इसके author है option C रहूल संकृतियाईन ये author है किनर प्रदेश के next अर्थ शास्तर के पिता कौन थे आप सभी को पता काफी easy question था जो father of economics है option D प्रोफेसर एडम स्मित next हिमाचर प्रदेश में क्षेतरफल के अधार पर सबसे छोटा जिला कौन सा है काफी ये भी बहुती normal question था सबसे छोटा जिला हिमाचर प्रदेश का है क्षेतरफल की दिस्टि से डिस्टिक हमिरपूर next question है last question इस जिके portion का अंतररास्टिया योग दिवस कब मनाया जाता है काफी ये simple question आप से पूछा गया था commonly हमें पता होता कि international योगा डे कब celebrate किया जाता है इसमें जो right answer रहेगा option A 21 जून को celebrate किया जाता है प्रतिवर्ष अंतररास्टिया योग दिवस तो ये थे इस lecture में जिके portion के 30 question को जो कि हमने discuss किये अगर आपको लगता है कि discuss करतेस में कोई question गलत हमारे से गलत हो गया हो आपको लगता है कि इसका right answer कुछ और होगा तो आप हमें comment करके बता सकते हैं ताकि हम अपनी जो गलतिया है उनको सुदार सकें तो अगर आपको ये lecture पसंद आया तो ज़रूर इस वीडियो को अपने friends के साथ share करें ताकि सब तक ये valuable जो knowledge knowledgeable जो वीडियो है पहुंच पाए और साथ में ही अगर चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी subscribe करें और साथ में bell icon को प्रेस करना ना भूले इस lecture की सभी पेडिया फाइल आप download कर सकेंगे हमारे telegram channel से link आप को उसका description box में मिल जाएगा बहां से आपने देख सकते हैं और telegram पे आप में follow कर सकते हैं बाकी आप मिलते हैं next lecture में नई वीडियो के साथ नया lecture जो नया section है जल्दी ही आपके सामने आएगा तो तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें नमस्कार